नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Sarkari Today News के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आप सभी के लिए बड़ी खुशखबरी है क्योंकि स्टाफ सिलेक्शन कमीशन द्वारा एसएससी द्वारा सीजीएल का नोटिस जारी हो चुका है। जी हां दोस्तों, आप सभी के लिए बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। फाइनली वो समय आ चुका है जिसका आप सभी को इंतजार था और एसएससी ने सीजीएल का नोटिस जारी कर दिया है। जी हां दोस्तों, अगर आप भी इस भर्ती के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे एसएससी सीजीएल की पूरी जानकारी, जैसे कि इस वैकेंसी के लिए कौन-कौन से कैंडिडेट्स पात्र होंगे आवेदन करने के, उम्र सीमा क्या होगी, योग्यता क्या होगी, एप्लीकेशन फीस, आवेदन शुल्क क्या होगा और कब से कब तक आवेदन आप कर सकेंगे। संपूर्ण जानकारी के लिए वीडियो को लास्ट तक देखते रहें ताकि आपको वैकेंसी की पूरी जानकारी अच्छे से मिले, आपका फॉर्म भी जो है रिजेक्ट ना हो और आपका सिलेक्शन जो है आप कर सकें। दोस्तों, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें। लाइक में बिल्कुल भी कंजूसी मत कीजिएगा और अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा इस वीडियो को सभी प्लेटफॉर्म में, जैसे कि व्हाट्सएप या फिर फेसबुक ग्रुप में, सभी जगह शेयर कर दीजिए। और रोजाना इसी प्रकार सरकारी नौकरियों की जानकारी के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो के नीचे लाल बटन को दबाएं, साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी ऑन कर दें। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं एसएससी सीजीएल की वैकेंसी के बारे में। लगभग दस हजार पदों पर यह बंपर भर्ती होने जा रही है, जो कि इस साल दो हज़ार बीस और इक्कीस की ये वैकेंसी होने जा रही है। वेतन आपको मिलेगा पैंतालीस हजार रुपए महीना। जी हां, लास्ट डेट 25 जनवरी 2021 है आवेदन करने की। ऑल ओवर इंडिया की वैकेंसी है, पूरे भारत के लिए भर्ती निकाली जा रही है। सबसे पहले आपको इस वैकेंसी की पूरी जानकारी और आवेदन करने का लिंक मिलेगा हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर। तो आज ही गूगल में सर्च करें W W W dot Sarkari today news dot com. जी हां दोस्तों, Sarkari Today News dot com की ऑफिशियल वेबसाइट पर आप जाएंगे तो आपको इस वैकेंसी की पूरी जानकारी मिलेगी, आप आवेदन भी कर पाएंगे। ठीक है, सबसे पहले हम आपको बता दें, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन द्वारा एसएससी द्वारा वैकेंसी है सीजीएल की। जी हां, कॉम्बाइंड ग्रेजुएट लेवल की वैकेंसी देखने को मिल रही है। यहां पर आप देखते हैं काफी सारी वैकेंसीज है। असिस्टेंट की पोस्ट पे वैकेंसी है, इंस्पेक्टर की है, टैक्स इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की भी है, एग्जामिनर की भी है, सब इंस्पेक्टर की भी है, ऑडिटर की वैकेंसी है, टैक्स असिस्टेंट की वैकेंसी है और सब इंस्पेक्टर की काफी सारी अलग अलग वैकेंसीज है। थर्टी टू टोटल यहां पर देख सकते हैं आप, पोस्ट यहां पर दे रखी है कैटेगरी वाइज। आवेदन केवल आपको इस वैकेंसी के लिए ऑनलाइन ही करने होंगे। और यहां पर ध्यान से देखिए, सिलेक्शन प्रोसेस चयन प्रक्रिया में आपकी जो है एग्जाम होगी। यहां पर दो एग्जाम होगी, टायर वन और टायर टू। अगर आप टायर वन में पास होते हैं तो आप टायर टू का एग्जाम दे सकेंगे। उसके बाद अगर आप टायर टू में पास होते हैं तो आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। सैलरी जो है आपको एसएससी के रूल्स के मुताबिक मिलेगी। ऑल इंडिया के मेल और फीमेल कैंडिडेट्स आवेदन कर पाएंगे। उम्र सीमा अठारह से बत्तीस वर्ष है। अगर आपकी उम्र भी है कम से कम अठारह वर्ष तो आप आवेदन कर सकेंगे। और आईसीयू में छूट अलग से है रिजर्व कैंडिडेट्स को, एससी एसटी ओबीसी कैंडिडेट्स को ये बेनिफिट मिलेगा। अगर आप बत्तीस वर्ष के हैं एससी एसटी या ओबीसी के तो आपको जो है सरकार के नियम अनुसार भी छूट मिलेगी। एप्लीकेशन फीस जनरल ओबीसी के लिए सौ रुपये है, वहीं एस सी, एस टी और ऑल फीमेल के लिए और पीएच के लिए बिल्कुल फ्री है। पेमेंट आप सभी बाकी के कैंडिडेट जो हैं ऑनलाइन करा पाएंगे। ऑल ओवर इंडिया की जॉब लोकेशन है। क्वालिफिकेशन जो है एनी ग्रेजुएट है। अगर आप स्नातक पास हैं किसी भी सब्जेक्ट में तो आप आवेदन कर सकेंगे। ठीक है, यहां पर आप देख सकते हैं नोटिस में साफ साफ बताया गया है 21 दिसंबर से आवेदन चलेंगे, 25 जनवरी 2021 लास्ट डेट है। और यहां पर आपकी जो फर्स्ट एग्जाम होगी वो होगी 29 मई 2021 से लेकर के 7 जून 2021 तक आपकी एग्जाम चलेगी। आवेदन जो है इसके 21 दिसंबर से लेकर 25 जनवरी तक चलेंगे। अधिक जानकारी के लिए आप यहां पर एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पर डेली बेसिस पे विजिट करते रहें। आवेदन का लिंक एक्टिवेट होते ही हम आपको बताएंगे कैसे आपको अप्लाई करना है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।